Hello student, welcome to the channel Upgrade Vocabulary with Anshu. और आज है 27 फरवरी और 27 फरवरी के The Hindu editorials के जितने भी वोकैब हैं उन सबको मैं कवर करने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला वर्ड है deboarded. Deboarded parts of speech में एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है जहाज़ से उतरना या किसी भी व्हीकल से उतरना। To get out of a vehicle और क्राफ्ट, किसी भी गाड़ी से उतरना या किसी भी एयरक्राफ्ट से उतरना, वो हमारा होता है डिबोर्डेड। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अनसेवरी, जो कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है बेस्वाद, जिसमें कोई स्वाद ना हो, कोई अनप्लीजेंट सा कोई टेस्ट हो, उसे हम अनसेवरी बोलते हैं। अनप्लीजेंट और मोरली ऑफेंसिव। नेक्स्ट हमारा वर्ड है कैविलियर, जो कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है शिष्टाचार रहित, लापरवाह, जिसमें कोई केयरनेस ना हो, कोई सीरियसनेस ना हो, उसे कैविलियर बोलते हैं। Showing a lack of lack of proper concern. Next हमारा वर्ड है डिनाउंस, जो कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है आरोप लगा देना। To criticise sorry to criticise something और समवन स्ट्रांगली एंड पब्लिकली, किसी को पब्लिकली सबके सामने में जोर से चिल्लाना या किसी पे कुछ आरोप लगाना वो हमारा होता है डिनाउंस। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एग्रीगियस, जो कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है अत्यंत या बहुत बुरा। Extremely bad in a way that is very noticeable, जो कि बहुत ही बुरा हो और उसे नोटिस किया जा सकता है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है थॉटेड, जो कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है नाकाम और ना कर ना कर सकना, ये हमारा थॉटेड होता है। To stop something from happening और समवन फ्रॉम डूइंग समथिंग, किसी को कुछ करने से रोकना या कुछ भी होने से रोकना। नेक्स्ट हमारा वर्ड है सॉरी नेक्स्ट हमारा वर्ड है इंसिनुएशन, जो पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है किसी बुरी बात का अप्रिय संकेत या सुझाव। अगर कुछ बुरा होने वाला है फ्यूचर में, उसका संकेत हमें पहले ही मिल जाता है या हमें अभाव होता है, उसे हम अनसिनुएशन बोलते हैं। एन अनप्लीजेंट हिंट और सजेशन और समथिंग बैड। नेक्स्ट हमारा वर्ड है टच्ड अ रॉ नर्व। ये हमारा एक इडियम्स है जिसका मीनिंग होता है आहत या परेशान करना, किसी को परेशान करना वो हमारा होता है टच ए रॉ नर्व। वो बोलते हैं ना दुखती हुई नर्व नस को छू लेना, वो हमारा होता है ये same. To hurt a upset a person और पीपल, किसी को अपसेट करना। प्रॉक्सिमिटी, ये हमारा पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है निकटता या आसपास का। नियरनेस इन स्पेस, टाइम और रिलेशनशिप, किसी भी रिलेशन में, किसी भी स्पेस में या किसी भी टाइम को।
वो हमारे रिलेशन में हो या किसी भी टाइम हो या एट, आठ बज रहे हैं, आठ दस के करीब ऐसा बोलना होता है तो वो हमारा प्रॉक्सिमिटी होता है और ये इन तीनों टर्म में यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है हॉल अप, जो कि एक फ्रेजल वर्ब है जिसका मीनिंग होता है रुकने के लिए, टू कम टू स्टॉप, किसी को रोकने के लिए, वो हमारा होता है हॉल अप। नेक्स्ट हमारा वर्ड है हार्ड फाउट, कड़ी मेहनत से लड़ना। मैंने अभी नेक्स्ट हमारा एग्ज़ाम आ रहा है U P S C, E P F O, अब उसको एग्ज़ाम को पास करने के लिए क्या है, हार्ड फाउट करना होगा, कड़ी मेहनत करना होगा उसको पास करने के लिए। Achieved after lot of difficulty और फाइटिंग। नेक्स्ट हमारा वर्ड है अमेंडेड, ये वर्ब है पार्ट्स ऑफ स्पीच में और इसका एडजेक्टिव जो होगा वो अमेंडमेंट होगा, जो भी जिसका मतलब होता है चेंज करना, संशोधित करना। To change the word और for text specially in a law और लीगल, जो भी हमारे न्यूज़ में आते रहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में ये अमेंडमेंट हुआ, आर्टिकल में ये अमेंडमेंट हुआ, तो ये सब हमारे लॉ से रिलेटेड है, तो यहाँ पे ये मोस्टली यूज किया जाता है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है इंसेंसेट, इंसेन, डिसइंसेंसिटिव, सॉरी डिसइंसेंटिव, जिसका मतलब होता है निराशा। एक हमारा होता है इंसेंटिव, जो कि इंसेंटिव क्या होता है, एक रिवॉर्ड के रूप में उसे रिकॉग्नाइज़ किया जाता है कि अगर किसी ने अच्छा किया उसे इंसेंटिव, इंसेंटिव के रूप में कुछ प्राइज़ मनी या कुछ रिवॉर्ड्स देते हैं। ये उसका अपोजिट है डिसइंसेंटिव, जिसका मीनिंग होता है, जो कि एक पार्ट्स ऑफ स्पीच में नाउन है, जिसका मीनिंग होता है निराशा। Something that makes a person और organisation less willing to do something. किसी को अगर किसी को डी इंसेंटिव कर रहे हैं तो मतलब आप उसको निराश कर रहे हो, वो दुखी कर रहे हो, तो इसको डिमोटिवेट कर रहे हो, तो वहाँ पे इंसान की क्या होती है, इच्छा ख़त्म हो जाती है कि कुछ करने का। नेक्स्ट हमारा वर्ड है एप्रीहेंशन, जो कि पार्ट्स ऑफ स्पीच में एक नाउन है, जिसका मीनिंग होता है आशंकाओं, एंग्जाइटी और fear that something bad और अनप्लीजेंट will. ऐसा आशंका होना, अंदर से एक इंस्टीट्यूशन आता है कि समथिंग कुछ गलत होने वाला है, कुछ अच्छा नहीं होता है, होने वाला है, अनप्लीजेंट सा लग रहा है, तो वो हमारा अप्रीहेंशन होता है। नेक्स्ट हमारा वर्ड है, सॉरी, नेक्स्ट हमारा वर्ड है फेमिनिस्ट, जो कि फेमिनिन, फेमिनिन वर्ड से बना है। फेमिनिन एक का मतलब ही होता है फेमिनिन, वुमेन, लेडी, महिला, जो भी आप बोल सकते हैं, जिसका मीनिंग होता है नारीवादियाँ। In advocate of a women rights on the basis of gender. Feminist means कि नारीवादियों के लिए जो राइट्स होते हैं on the basis of women के जो राइट्स होते हैं उसे फेमिनिस्ट बोलते हैं। तो, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में I will cover more updates, so please like and share my subject, my channel, and please if you have any doubt just ping me on comment, I will update accordingly. और आप अगर कोई भी सजेशन देना चाहते हैं कि ये इसमें ये अमेंडमेंट चाहिए, ये कुछ आपको जो भी रिक्वायरमेंट हो, आप मुझे मैसेज कीजिए, कमेंट कीजिए, मैं I will update like that. Thank you.